हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, ये आज के दिन का आखिरी वीडियो है। चलिए काफ़ी सारी खबरों को कवर करना है। आखिरी वीडियो में हम लोग दुनिया भर की जो भी खबरें होती है, बिजनेस वर्ल्ड की, फाइनेंस वर्ल्ड की, सभी को कवर करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो डाउ जोन्स देखेंगे क्या चल रहा है। बिल्कुल बोरिंग परफॉर्मेंस, कोई मज़ा नहीं है, बिल्कुल फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। नैस्डैक में भी कुछ वैसा ही सिनेरियो है, वॉलेटिलिटी चल रही है ऊपर नीचे, बट पिछला जो क्लोजिंग प्राइस है उसी के आसपास हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन बात करेंगे हमारे एडीआर का क्या हालत है, तो बिल्कुल न्यूट्रल है। आईसीआईसीआई बैंक का एडीआर कैसा है, चलो सवा दो परसेंट ऊपर। WIPRO का एडीआर ऑलमोस्ट तीन परसेंट ऊपर देखने को मिल रहा है। एचडीएफसी बैंक का एडीआर एक परसेंट ऊपर चलते हुए देखने को मिल रहा है। डॉक्टर रेड्डीज की बात करें सवा परसेंट नीचे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे वोडाफोन आइडिया। आप सब लोगों को पता है इंडस टावर, वोडाफोन आइडिया, इनके ऊपर फोकस रखने के लिए आपको बताया था, बिकॉज इसके पीछे का रीज़न ही वही है कि वोडाफोन अपना दस परसेंट का जो स्टेक है इंडस टावर में, वो यहाँ पे वन पॉइंट वन बिलियन के लिए यहाँ पे बेचने जा रहा है। सो डेफिनेटली वोडाफोन आइडिया को काफ़ी सारा जो पैसा है वो रीपे भी यहाँ पे करना है, तो इस चीज़ के चलते उनको ये सारी चीज़ें करनी यहाँ पे पड़ने वाली है। देन बात करेंगे दोस्तों, तो आज के दिन एक डेटा यहाँ पे निकल कर आ गया कि मोस्ट वैल्यूएबल सेलिब्रिटी की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, ब्रांड वैल्यू के हिसाब से, सो अगेन हम लोग को विराट कोहली का नाम ही टॉप पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। Two twenty seven point nine million dollar उनकी ब्रांड वैल्यू हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रही है। विराट कोहली के नीचे की अगर हम लोग बात करें तो रणवीर सिंह का नाम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद शाहरुख खान का नाम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद अभी आ जाते हैं दोस्तों यहाँ पे फिच के ऊपर। तो फिच ने अब क्या किया, हमारे भारत देश से रिलेटेड जो रेटिंग है किस चीज़ के चलते, ग्रोथ से रिलेटेड जीडीपी के चलते, वो बढ़ा दी है, रिवाइज कर दी है, पॉजिटिव रेटिंग यहाँ पे दे दी 7.2, मतलब और बढ़ा दी है फाइनेंशियल ईयर 25 के हिसाब से। ऐसा क्यों? तो कह रहे भाई इंडिया में इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा खासा बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, तो और अच्छा ग्रोथ हम लोग को आने वाले समय में जीडीपी के हिसाब से इंडिया में देखने को मिल सकता है। देन बात करेंगे दोस्तों तो बजट अभी का सबसे हॉट टॉपिक रहेगा। काफ़ी सारे खबरें भी देखने को मिलेंगी। तो अभी वही चल रहा है कि टैक्स से रिलेटेड ही बातें सामने आ रही कि तीन लाख तक कोई टैक्स नहीं लगता, अभी वो पाँच लाख तक लेकर चले जाएंगे under the new tax regime. ये फिलहाल तो चर्चा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही। देख लेते हैं कितना सच कितना झूठ क्या होता है करके। देन बात करेंगे भाई जिनको इक्सिगो का आईपीओ लगा भाई उनकी तो लाइफ बन गई, एकदम ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। ग्रे मार्केट प्रीमियम तो बीस चौबीस परसेंट रोते रोते तीस परसेंट दिखा रहा था, एक्चुअल में अगर देखा गया तो धमाका हो के वन सिक्सटी फाइव तक स्टॉक जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो, काफ़ी अच्छी बात है भाई, जिनको भी लगा कॉन्ग्रेचुलेशन, एंड जिनको नहीं लगा क्या ही कह सकते हैं, बेटर लक नेक्स्ट टाइम। काफ़ी लोग पूछते भी हैं कमेंट सेक्शन में, सर आपको आईपीओ लगता है कि नहीं? भाई कोशिश तो चलती रहती है, ठीक है, कोई यहाँ पे जड़ी बूटी कोई फॉर्मूला नहीं है भाई, एक ही चीज़ होती है कि आप मल्टीपल डीमैट अकाउंट से अप्लाई करो, बाकी लक लक का ही खेल होता है। उसके बाद ये कुछ नहीं इस टाइम पे अप्लाई करो, सेकेंड डे पे इस टाइम पे अप्लाई करो, ये सब फालतू की बातें हैं भाई। अगर ऐसे बातों के ऊपर आप भरोसा कर रहे हो मतलब क्या ही बोलने का, जोकर टाइप की बात है ये, ठीक है। ये लक का खेल होता है भाई। इतने सारे लोग अभी मार्केट में आ चुके हैं, पंद्रह पंद्रह डीमैट करोड़ डीमैट अकाउंट ओपन हो चुके हैं, ठीक है, लक का ही खेल है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे भाई तो अदानी पोर्ट के ऊपर।
अदानी पोर्ट की बात करेंगे तो खबर आती हुई देखने को मिल रही है कि ग्लोबल पीयर्स की अगर हम लोग बात करें वैल्यूएशन के हिसाब से तो अदानी पोर्ट अभी हम लोग को लीडिंग पोजीशन पे चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब बिजनेस के हिसाब से, वॉल्यूम के हिसाब से हम लोग बात यहाँ पे कर रहे हैं। मिंडा कॉर्प की अगर हम लोग बात करेंगे चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है, तो जॉइंट वेंचर इनका हम लोग को साइन होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। ठीक है, इसी चीज़ के चलते अच्छा परफॉर्मेंस लगातार देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ये भी ऑटो एंसिलरी में काम करता है। आरवीएनएल की बात करें तो काफ़ी बार इनको कवर किया है। आरवीएनएल की बात को ही कवर कर किया जाए तो 160 करोड़ का एक और प्रोजेक्ट इनको मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। ईस्ट कोस्ट रेलवे की अगर हम लोग बात करें तो अभी प्रॉब्लम यही हो चुका है दोस्तों कि अभी 160 करोड़ मतलब एक ऑर्डर से कुछ होने वाला नहीं। अभी इनके जो नंबर्स है वो इतने हायर लेवल पे जा चुके हैं, अभी उसको मेंटेन करने के लिए इस प्रकार के मल्टीपल ऑर्डर्स उनको लाने पड़ेंगे। ठीक है, पहले कैसे होता था, ऐसे ही रफली बोल रहा है, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ ऐसा ही कमाती थी, सीधा अभी दस करोड़, ठीक है, फिर उसके बाद बीस करोड़ ऐसा कमा रहे, अभी उसके बाद सौ करोड़। आप समझ रहे हो, अभी यहाँ पे उनको बहुत सारे ऑर्डर्स ऐसे लगातार यहाँ पे मिलते रहने चाहिए, तभी जाके उस लेवल को वो मीट कर पाएंगे, मेंटेन रख पाएंगे। सो डेफिनेटली देखा गया तो कंपनी का परफॉर्मेंस तो अच्छा चल रहा है और ये जो पाइपलाइन है वो लगातार यहाँ पे चलनी चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो S D B L. So ये जो कंपनी है दोस्तों ब्रेवरीज से रिलेटेड देखने को मिल जाते हैं, एकदम अचानक से हम लोग को 16% स्टॉक क्रैश होते हुए देखने को मिल गया। बाप रे बाप, ऐसा क्या हो गया भाई, 16%, हालांकि निचले स्तर से 10% की बाद में रिकवरी भी हो गई, तो 16% के क्रैश के पीछे का रीज़न है दोस्तों चाइल्ड लेबर से रिलेटेड जो कंसर्न रेज यहाँ पे हुए हैं। ठीक है, उसी चीज़ के चलते स्टॉक क्रैश हुआ। हालांकि कंपनी ने बाद में क्लैरिफिकेशन दिया कि जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर है उन, उनके ऊपर उन्होंने ब्लेम यहाँ पे शिफ्ट कर दिया है कि उनका इसमें कोई यहाँ पे हाथ नहीं है करके, एंड इसलिए निचले स्तर से स्टॉक में 10% की रिकवरी होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। सो चाइल्ड लेबरिंग आप सभी लोगों को पता है इलीगल है, अलाउड बिल्कुल भी नहीं होता है, एंड इसी चीज़ को यहाँ पे पाया गया। जैसे ये खबर आ गई तो स्टॉक 16% तक हम लोग को क्रैश होते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। नेक्स्ट अगर बात करेंगे H F C L, so H F C L की बात करेंगे तो यूरोपियन यूनियन की बात करें उनकी ओर से एक अच्छी खबर देखने को मिली। सो उन्होंने एग्जाम्प्ट यहाँ पे कर दिया एंटी डंपिंग ड्यूटी से रिलेटेड, प्रोविजनल ड्यूटी से रिलेटेड, जो कि यहाँ पे हमारे जो इंडियन ओ एफ सी मैन्युफैक्चरर्स थे उनके ऊपर लगता था। तो जैसे हट गया तो स्टॉक में शुरुआत में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली थी 9-10% के आसपास, वो नेट तेज़ी 5% के आसपास देखने को अभी यहाँ पे मिल रही है। PARAS DEFENCE से रिलेटेड ऑलरेडी ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। अभी वो न्यूज़ सामने आ चुकी है कि भाई इतनी बड़ी ब्लॉक डील हुई है, कौन बायर है, तो दोस्तों ए डी आई ए ये नाम सामने आते हुए देखने को मिल चुका है। पूरा नाम है दोस्तों अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी, काफ़ी पॉपुलर नाम है, आप सभी लोगों को पता है। उन्होंने PARAS DEFENCE में डेढ़ परसेंट के आसपास का बड़ा स्टेक यहाँ पे उठाया है एंड इसी चीज़ के चलते स्टॉक में हम लोग को अपर सर्किट भी लगते हुए देखने को मिल चुका है। यूजुअली ये बड़े इन्वेस्टर होते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं, तो एक अच्छा पॉजिटिव चीज़ देखने को यहाँ पे मिल जाता है। मतलब कोई तो सौ दो सौ चीज़ें देखकर ही वो बाइंग यहाँ पे करते हैं, इसी चीज़ के चलते हम लोग को सर्किट लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। टेस्ला की बात करेंगे, कल के दिन तो काफ़ी अच्छी तेज़ी थी। आज के दिन की बात करें तो टेस्ला के लिए एक और अच्छी खबर देखने को मिल रही है कि उनका जो कॉम्पिटिटर था फिस्कर ऑटोमोटिव की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सो वो दोस्तों बैंकक्रप्ट होने जा रहा है। स्टॉक सीधा 50% क्रैश आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, फिस्कर की अगर हम लोग बात करें तो पाँच दिन में 54 परसेंट डाउन नोज डाइव देख सकते हो, एक महीने में साठ सत्तर, छः महीने में पूरा 198 परसेंट पूरी तरीके से क्रैश कोलैप्स हो चुका है, कुछ बचा ही नहीं है। तो अच्छी बात है भाई, कॉम्पिटिटर बर्बाद होना मतलब टेस्ला के लिए तो अच्छी खबर देखने को मिल रही है। पेटीएम जोमेटो की बात करेंगे दोस्तों तो दोनों ने कंफर्म किया कि येस वो बातचीत यहाँ पे कर रहे हैं। किस चीज़ के चलते उनका टिकटिंग का बिजनेस यहाँ पे बेच सकते हैं या फिर जो इवेंट वाला बिजनेस हो वो बेच सकते हैं। फिलहाल तो बताया जा रहा है दोस्तों कि टिकटिंग के बिजनेस की ही बातचीत यहाँ पे हो रही है। जेएम फाइनेंशियल्स की बात करें, उन्होंने तो जोमेटो का टारगेट ढाई सौ तक फिलहाल तो यहाँ पे बढ़ा दिया है। देख लेते हैं यहाँ पे अगर ये चीज़ें भी अगर सफल हो जाती, इससे रिलेटेड देखना पड़ेगा कि कितना बिजनेस में रेवेन्यू जनरेट एक्स्ट्रा होगा करके एंड कितना मार्जिन में इंप्रूवमेंट होता है करके। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो चार जून, चार जून ये तारीख तो कब की यहाँ पे खत्म हो चुकी है, ठीक है, चार जुलाई भी आ जाएगा, बट चार जून का फीवर अभी भी यहाँ पे नहीं उतर रहा है। मतलब चार जून के दिन आपको पता ही है दोस्तों इलेक्शन के रिजल्ट सामने आए थे एंड शेयर मार्केट के हिसाब से काफ़ी बड़ा ब्लेंडर देखने को मिला था, बिकॉज इसके पहले एग्जिट पोल ने बताया था कि काफ़ी आसान तरीके से यहाँ पे हम लोग को एनडीए की सरकार बनते हुए देखने को मिलेगी, 400 पार भी होगा, ऐसी भी चीज़ें बताई जा रही थी। बट हकीकत में चार जून में अगर हम लोगों ने देखा तो काफ़ी टफ फाइट, अच्छी खासी फाइट देखने को मिली काफ़ी समय के बाद। एंड सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी इसीलिए हुई क्योंकि चार जून के दिन मार्केट ज़बरदस्त कोलैप्स हुआ था, ठीक है। एंड ये कोलैप्स हुआ मतलब ठीक है यार, मार्केट में तेज़ी मंदी चलती रहती है, बट इसके बाद वापस वही चीज़ें चल रही है कि इसके पीछे यहाँ पे अगर देखा गया तो सरकार को ब्लेम यहाँ पे किया जा रहा है। एंड फिलहाल की अगर हम लोग बात करें तो चार जून में सिर्फ करेक्शन नहीं था, स्टॉक मार्केट भयंकर लेवल पे मैनिपुलेशन यहाँ पे किया गया था। अभी ये आरोप अपोजिशन की ओर से लगातार होते हुए देखने को मिले। पहले तो राहुल गांधी जी ने इससे रिलेटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके इस पॉइंट को टारगेट आउट किया था। अभी इसके बाद टीएमसी के एम एमपीज़ की अगर हम लोग बात करें, एनसीपी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उन्होंने भी डिमांड किया है भाई investigation का। एंड अभी फिलहाल देखा गया तो अपोजिशन काफ़ी स्ट्रांग देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो अपोजिशन की अगर हम लोग बात करें तो फिलहाल तो वो SEBI की ओर जाते हुए देखने को मिल रहे हैं और उन्होंने प्ली फाइल कर दी है कि भाई investigation होना चाहिए करके, ठीक है। और उन्होंने आरोप लगाया है मोदी एंड उसी के साथ साथ अमित शाह के ऊपर, एंड कुछ लोगों ने तो निर्मला सीतारमन जी के ऊपर भी आरोप यहाँ पे लगाया कि ये जो मैनिपुलेशन हुआ है स्टॉक मार्केट, इनमें इनका बहुत बड़ा हाथ है, तो ये investigation होना चाहिए कि इनका हाथ है कि नहीं, बट उनको डाउट है करके किनको, अपोजिशंस को। और अपोजिशंस के काफ़ी सारे जो बड़े मंत्री भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, उन्होंने ये भी कहा है कि अगर हमारी बात नहीं मानी गई तो हम इस मुद्दे को बड़े स्तर के ऊपर पार्लियामेंट का जब सदन का सेशन रहेगा इसको हाईलाइट करेंगे, मतलब करेंगे ही करेंगे। सो डेफिनेटली दोस्तों, जैसे मैंने इसके पहले भी आप लोगों को कहा है, बार बार कहना चाहूँगा, अगर आपके पास सरकार सरकारी कंपनीज यहाँ पे रहेंगी तो इस मुद्दे को आप लोगों ने ज़रूर फोकस में यहाँ पे रखना ही रखना है, ठीक है। एकदम लाइटली लेकर नहीं चलना है भाई, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से पता है यहाँ पे होनी चाहिए। अभी ये इस वक्त के जो पार्लियामेंट रहेंगे, पहले पार्लियामेंट कैसे होता था, एकदम स्मूथली मतलब चलते थे, कोई दिक्कत की बात नहीं। स्मूथली मतलब क्या, अपोजिशन हो हल्ला कितना भी मचा है, पूरा जो पावर था, वोटिंग पावर, वो अकेले एक पार्टी के पास था, ठीक है। एनडीए की भी हम हम बात नहीं करें, सिर्फ बीजेपी की बात करें, बट अभी की चीज़ें यहाँ पे काफ़ी चेंज यहाँ पे हो चुकी है। तो आने वाले समय में जो भी संसद के जो सेशंस रहेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाले। दस साल से हमें कोई अपोजिशन लीडर भी देखने को नहीं मिल रहा था, वो भी लीडर देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो अभी आने वाले जो फेज रहेंगे पार्लियामेंट के वो काफ़ी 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 ज़्यादा इंटरेस्टिंग फेजेस रहने वाले हैं। मतलब शेयर मार्केट में उसका हम लोगों को बोलबाला देखने को मिलेगा, ठीक है। मार्केट उस चीज़ के चलते रिएक्ट करते हुए देखने को मिलेगा। ये पॉइंट आप लोगों को आने वाले समय में देखने को मिलने वाला है। सो डेफिनेटली ये देखने वाली बात होगी क्या इसका investigation होता है कि नहीं। उनका यही मानना है कि तीस लाख करोड़ के आसपास बहुत बड़ा लॉस रिटेल इन्वेस्टर का होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, तो investigation तो ज़रूर यहाँ पे होना चाहिए। तो SEBI इससे रिलेटेड अभी नेक्स्ट स्टेप क्या लेता है वो एक देखने वाली बात तो यहाँ पे ज़रूर रहेगी। F S D S activities की बात करेंगे भाई तो डी एस की बात करेंगे तो पंद्रह सौ करोड़ का माल खरीदा है। एफ I S ने भी लगभग ढाई हज़ार करोड़ के आसपास का माल यहाँ पे खरीदा है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी बहुत अभी बाइंग चल रही है, एफ I S लगातार बिकवाली करते थे, वो थोड़ी बहुत रुकते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।